Welcome Friends, नमस्कार में डॉक्टर प्रदी कुमार, आप सभी लोगों का भुत बहुत स्वागत करता हैं भाईयों काफी सारे लोगों के सरीर में वितामिन B3 की कमी हो जाती है जिससे वो काफी परेशान हो जाते हैं लेकिन काफी सारे लोगों को यह पता नहीं होता है के सरीर में विटामिन B3 की कमी को पूरा करने के लिए क्या करना चाहिए जिसकी बरे से उनके सरीर में विटामिन B3 की कमी हो जाती है और लंबे समय तक सरीर में विटामिन B3 की कमी के बने रहने के कारण उनको काफी सारी बिमारियां हो जाती हैं जिससे वो काफी परिशान हो जाते हैं तो भाईयो आज मैं आपको सरीर में वेटामिन B3 की कमी को पूरा करने का घरिलू सही तरीका मैं आपको इस वीडियो के माद्दम से बताने जा रहा हैं तो भाईयो इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें तो भाईयो जो लोग सरीर में वेटामिन B3 की कमी को पूरा करना चाते हैं तो भाईयो आप हरे मटर को खाएं पालक को खाएं ब्रोकली को खाएं मश्रूम को खाएं संत्रे का रस्पिये मैथी के बीज को खाएं तूरज मुखी के बीज को खाए, मुफ़ली को खाए, कद्दू के बीज को खाए, तूद को पिये, पनीर को खाए, दखी को खाए, मक्खन को खाए, और देशी घी को खाए अंडा चिकेन और लाल मास को खाएं जेई को खाएं भाईयो पानी प्रति दिन दो से ठाई लीटर पानी चलूर पिया करें तो भाईयो गर आप खाने पीने का ध्यान रखेंगे तो आपके सरीरे में जो वेटामिन बीधरी की कमी हो गई है यह समस्य आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाए भाईयो गर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं भाईयों मुझसे कमेंट करें मैं आपके कमेंट का जवाब चलूतूंगा तमस्कार भाई